हेलो students, अपना Gurukul YouTube Channel पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। डियर students, मेरा नाम है लोकेंद्र सिंह राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे क्लास 9 पॉलिनोमियल चैप्टर का लेक्चर नंबर 3। लेक्चर नंबर 3 जो हमारा होने वाला है उसके अंदर हम लोग जो टॉपिक कवर करेंगे उसका नाम है वैल्यू ऑफ ए पॉलिनोमियल, यानी किसी भी पॉलिनोमियल की वैल्यू कैसे फाइंड की जाती है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोगों ने इससे पहले के दोनों लेक्चर्स को नहीं देखा है तो पहले उन दोनों लेक्चर्स को देख लीजिए, उसके बाद में इस लेक्चर को देखना स्टार्ट कीजिए, जिससे कि आप लोगों को इस लेक्चर को समझने में ज़्यादा आसानी हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वैल्यू ऑफ ए पॉलिनोमियल। एक पॉलिनोमियल की वैल्यू कैसे फाइंड की जाती है, इसको मैं एक यहाँ पे डेफिनेशन भी लिखी है, लेकिन मैं डेफिनेशन को थोड़ा सा बाद में समझाऊंगा, पहले खुद एक्सप्लेन करके बताता हूँ कि भाई इसका एक्चुअल में मीनिंग क्या होता है। ध्यान से समझना। देखो, जैसे मान लो कि एक px एक पॉलिनोमियल है। ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को ऑलरेडी इससे पहले के लेक्चर्स में बता चुका हूँ कि भाई पॉलिनोमियल को किस तरीके से डिनोट किया जाता है। जैसे कि मान लो px एक पॉलिनोमियल है जिसके अंदर क्या है, p तो पॉलिनोमियल का नाम दे देते हैं हम, x का मतलब है कि जो भी पॉलिनोमियल मैं बना रहा हूँ उसके अंदर मैंने वेरिएबल क्या यूज किया है, x use किया है, ठीक है। यहाँ हमारे को क्या करना है, जैसे ऐसे पूछा है कि 8x is equal a, a कुछ भी हो सकता है, कोई भी नंबर, एनी रियल नंबर हो सकता है, 1 2 3 4, या नेगेटिव नंबर भी हो सकता है, फ्रैक्शन में भी हो सकता है, या कोई भी रैशनल नंबर भी हो सकता है। तो x बराबर a के ऊपर हमारे को इसकी क्या बतानी है, वैल्यू फाइंड करनी है। ये हम आज सीखने वाले हैं। अब वैल्यू कैसे फाइंड की जाती है वो ध्यान से समझना। हमें कुछ नहीं करना, इस पॉलिनोमियल में जहां जहां वेरिएबल x है, जहां जहां वेरिएबल x है वहां वहां क्या कर देना है, x की जगह पे a replace कर देना है। तो जैसे मान लो x की जगह पे a replace किया तो pa बना, ये pa ही हमारे पॉलिनोमियल की क्या कहलाएगी, वैल्यू कहलाएगी। इसको एक सिंपल एग्जांपल से समझाने की कोशिश करता हूं मैं। देखो, तो जैसे मान लो कि px बराबर हमारे पास पॉलिनोमियल दिया हुआ है 2x minus 3, ठीक है। px एक पॉलिनोमियल है जिसमें x एक वेरिएबल यूज हुआ है और वो क्या है, 2x minus 3। हमारे को इस पॉलिनोमियल की वैल्यू बतानी है 8x is equal 2। भाई x is equal 2 के ऊपर इसकी वैल्यू बताओ, तो इसका मतलब है कि हमारे को x की जगह पे क्या रिप्लेस करना है, 2 रिप्लेस करना है। जहां जहां वेरिएबल x है उसकी जगह पे हम क्या रिप्लेस कर देंगे, 2 रिप्लेस कर देंगे। 2 मल्टीप्लाई 2 माइनस 3, 4 माइनस 3 और फर्दर आगे सोल्व करने पे कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा। तो हम बोल सकते हैं कि 8x is equal to the value of polynomial p2 बराबर कितनी हो जाएगी, 1 हो जाएगी। तो ये है पॉलिनोमियल के वैल्यू का क्या मीनिंग होता है, वो मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिया। इसी को मैंने वर्ड्स के फॉर्म में लिख दिया। तो देखो, if px is a polynomial, px एक पॉलिनोमियल है और a is any real number, a कोई भी रियल नंबर है, जैसे यहाँ पे मैंने x is equal a लिया है, then the value obtained by replacing x by a, यानी कि जब हम क्या करेंगे, x को किससे रिप्लेस कर देंगे, a से। उसके बाद में आगे सोल्व करने पे जो वैल्यू ऑब्टेन्ड होगी यानी जो वैल्यू मिलेगी वही क्या कहलाती है, is called value of polynomial at x is equal a और which is denoted by P a। उसको हम किससे डिनोट करते हैं, पी ए से। जैसे यहाँ पे हमने क्या किया है, ए की जगह पे 2 यूज किया तो इसको किससे डिनोट करेंगे, P2 से डिनोट करेंगे। I hope आप लोगों को इसकी वैल्यू का मीनिंग समझ में आ गया होगा। अब इसके ऊपर हम लोग 8-10 क्वेश्चन सोल्व करते हैं। यहाँ पे मैंने 2 क्वेश्चंस लिखे हैं, पहले इन दोनों को सोल्व करवाता हूँ, फिर नेक्स्ट स्लाइड पे हम लोग कुछ क्वेश्चंस को और सोल्व करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है, find the value of P x is equal x cube minus 6x square plus 11x minus 6 8 x is equal -2। तो हमें क्या करना है, अभी हमने कॉन्सेप्ट सीखा है कि अगर हमारे को x is equal -2 पे इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, इसका मतलब है जहां जहां वेरिएबल x given है उसकी जगह पे x की जगह पे क्या कर दोगे, -2 रिप्लेस कर दोगे, फिर फर्दर सोल्व करोगे और सोल्व करने पे जो फाइनल रिजल्ट आएगा वही हमारा क्या हो जाएगा, x is equal -2 के ऊपर इस वाले पॉलिनोमियल की वैल्यू हो जाएगी। I hope आप लोग इस चीज़ को समझ पा रहे होंगे। तो देखो मैं यहाँ पे आप लोगों के लिए सोल्व करना स्टार्ट करता हूँ। तो हमारे को वैल्यू फाइंड करनी है तो हम इसको डायरेक्ट मैं बता रहा हूँ, इसको क्या लिखोगे, x की जगह पे -2 लिख दोगे। तो देखो यहाँ भी क्या करना पड़ेगा, हर जगह पे x की जगह पे -2 लिखना पड़ेगा। -2 का क्यूब हो गया, -6 मल्टीप्लाई -2 स्क्वायर हो गया, प्लस 11 मल्टीप्लाई -2 हो गया, -6 हो गया। इसको आगे फर्दर सोल्व करते हैं तो -2 को 3 बार मल्टीप्लाई करना है। पहले तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फिर प्लस माइनस वापस माइनस हो जाएगा, फिर 2 को मल्टीप्लाई करना है 3 बार, 2 2 जा 4, 4 2 जा 8। यानी कि हम बोल सकते हैं कि -2 का क्यूब करेंगे तो ओवरऑल रिजल्ट कितना आएगा, माइनस का 8 आएगा। अब -2 का पहले स्क्वायर करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो गया, 2 2 जा 4 हो गया। अब 4 को फिर 6 से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, 24 होगा। I hope ये चीज़ आप लोगों को अच्छे से समझ अब आ रही होगी अच्छे से। तो देखो अब 11 को 2 से मल्टीप्लाई करना है, पहले तो ये प्लस का ये माइनस का, तो माइनस का आएगा, 11 2 जा कितना होगा, 22 होगा, और लास्ट में -6 ऐसे कैसे हमने नोट कर दिया। अब देखो सभी नंबर्स क्या है, माइनस के हैं, तो इनको सबको क्या कर लो, सिंपली ऐड कर लो और साइन माइनस का लगा देना। तो क्या होगा देखो -8 और -22 ये तो -30 हो गया, और -24 और -6 ये भी -30 हो गया। तो हम बोल सकते हैं ओवरऑल इसका रिजल्ट कितना आ गया, माइनस का 60 हो गया। तो हम लास्ट में लिख सकते हैं कि hence the value of polynomial at x is equal -2 will be equal to -60। I hope आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी। सिमिलर ऐसा ही क्वेश्चन एक और दिया हुआ है, ठीक है। क्या बोला, if p f x is equal f x, यहाँ पे पॉलिनोमियल का नाम एफ एक्स बोला है, 2x cube minus 13x square plus 17x plus 12। तो हमें क्या फाइंड करना है, फर्स्ट तो हमें फाइंड करना है f2 find करना है। इसका मतलब क्या हुआ कि इस पॉलिनोमियल की वैल्यू फाइंड करनी है एट x is equal 2 पे, और उसके बाद में हमारे को क्या फाइंड करना है, f minus 3, मतलब पॉलिनोमियल की वैल्यू -3 के ऊपर फाइंड करनी है। तो सबसे पहले हम फर्स्ट को सोल्व करना शुरू करते हैं। तो क्या होगा f2, तो जहां जहां पॉलिनोमियल में क्या दिया हुआ है हमारे को x दिया हुआ है, उसकी जगह पे क्या रिप्लेस कर देंगे, 2 रिप्लेस कर देंगे। तो देखो 2 multiply 2 power 3 minus 13 multiply 2 Square plus 17 multiply 2 plus 12। तो देखो आगे सोल्व करते हैं, 2 पावर 3 8 होगा, 2 2 जा 4, 4 2 जा 8, 8 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे 16, 2 पावर 2 4 होगा, 4 को 13 से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का 52 आ गया क्योंकि ये नेगेटिव दिया हुआ था। 17 2 जा कितना हो जाएगा 34 प्लस 12, इन सबको कंबाइंड करना है। तो देखो 34 प्लस 60 50 हो गया, 50 प्लस 12 कितना हो गया 62 हो गया, 62 में से 52 माइनस करोगे तो कितना आएगा 10 आएगा। I hope आप लोगों को ये एडिशन किया है वो समझ में आ गया होगा। भाई इन दोनों को पहले ऐड कर लिया, फिर उसमें ये ऐड कर लिया, 62 हुआ, 62 में से 52 को क्या कर दिया सब्ट्रैक्ट कर दिया तो कितना आया 10 आया। तो हम बोल सकते हैं जो F2 आएगा उसकी वैल्यू कितनी निकल के आएगी 10 निकल के आएगी। अब ऐसे ही सेकंड क्वेश्चन भी है, उसको भी सोल्व कर लेते हैं हम लोग। तो देखो सेकंड क्वेश्चन क्या दिया हुआ है f minus 3। तो जहां जहां क्या है हमारे क्वेश्चन में x given है वहां वहां क्या रिप्लेस कर देंगे -3 रिप्लेस कर देंगे। तो देखो 2 multiply -3 cube minus 13 multiply -3 square plus 17 multiply -3 और प्लस 12। अब आगे सोल्व करते हैं तो देखो -3 का क्यूब करना है, मतलब -3 को 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करना है। तो minus minus plus, plus minus minus, पहले तो माइनस को सोल्व कर लिया, माइनस का आएगा रिजल्ट। 3 3 जा 9 होता है, 9 3 जा 27 होगा। 27 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा 54, और रिजल्ट माइनस का आएगा क्योंकि अभी हमने देखा था माइनस माइनस प्लस और प्लस माइनस माइनस हो गया था। फिर -3 का स्क्वायर करोगे तो माइनस माइनस प्लस हो गया, 3 का स्क्वायर 9 होता है, 9 को 13 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा माइनस का 117 आएगा क्योंकि ये नेगेटिव का गिवन है। उसके बाद में प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, इसको जब ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, मतलब मल्टीप्लाई करोगे तो 17 3 जा 51 होगा और प्लस 12 साथ में चल ही रहा है। फिर आगे देखो इन सभी नेगेटिव्स को ऐड कर लो, तो देखो सिंपल कैसे ऐड करेंगे, ये 55 यानी 50 या 50 100 हो गया, 100 और 100 कितना हो गया 200 हो गया, 200 में 17 ऐड करेंगे तो 217, फिर 4 ऐड करेंगे तो 221 और उसमें फिर 1 ऐड करेंगे तो कितना हो गया 222, उसमें हमारे को 12 प्लस करना है। तो देखो जब कभी भी क्या होगा एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव हो तो आप लोगों को पता होगा कि हम क्या करते हैं, ग्रेटर नंबर में से स्मॉलर नंबर को सब्ट्रैक्ट करते हैं और साइन उसी का लगेगा जो ग्रेटर वाला था। तो देखो इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो कितना आएगा 210 आएगा और उसके बाद में जो साइन लगेगा वो नेगेटिव आएगा क्योंकि नेगेटिव वाला नंबर हमारा क्या है बड़ा है। तो हमने क्या किया है इसके F2 की भी वैल्यू फाइंड कर ली और F-3 की भी वैल्यू फाइंड कर ली है। I hope आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी। इसको आप अच्छे से वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए। नेक्स्ट स्लाइड पे हम लोग कुछ क्वेश्चंस को और देखते हैं।
अब हम कुछ क्वेश्चन और सोल्व करते हैं जिससे कि ये कॉन्सेप्ट हमारा अच्छे से बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि भाई इसके ऊपर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के किस टाइप के क्वेश्चन और बनाए जा सकते हैं। तो देखिए ध्यान से समझना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सेम अभी हमने लास्ट जो क्वेश्चंस किए थे वैसे के वैसा ही ये भी है। If p x is equal x cube minus x square plus x plus 7 comma, जब हमारे को किसकी वैल्यू बतानी है, p minus 3 बतानी है। यहाँ पे चार ऑप्शंस भी गिवन है, MCQ type का एक क्वेश्चन बना दिया गया है। तो हमें कुछ नहीं करना, हमारे को क्या करना है कि x की जगह पे -3 रिप्लेस करना है, तो हमारे को क्या मिल जाएगा, p minus 3 मिल जाएगा, और उसके बाद में जो भी हमारा रिजल्ट आएगा उसको इन चार ऑप्शंस में से कोई एक करेक्ट हो जाएगा। तो देखो इस वाले पॉलिनोमियल की x is equal -3 पे वैल्यू निकालना शुरू करते हैं। तो ध्यान से समझना, देखो यहाँ पे क्या होगा, -3 का cube minus -3 square plus -3 plus 7। एक चीज़ और ध्यान रखना, कभी भी जब नेगेटिव नंबर हो ना तो हमेशा कोशिश करो कि उनको ब्रैकेट में लिख दिया जाए, जिससे कि क्या होगा, प्लस माइनस के साइन में कभी भी आप लोगों की मिस्टेक नहीं होगी। तो देखिए अब -3 का क्यूब करना है, मतलब -3 को 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करना है। तो पहले तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, मल्टीप्लाई होकर प्लस माइनस माइनस। तो हमने पहले साइन को देख लिया कि रिजल्ट नेगेटिव निकल के आएगा, यानी माइनस में आएगा। फिर 3 3 जा 9 और 9 3 जा 27, यानी कि इसको जब सोल्व करोगे तो कितना आएगा, माइनस का 27। फिर -3 का स्क्वायर करो तो कितना होगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, 3 3 जा 9 हो जाएगा, और ये वाला आगे माइनस चल ही रहा है। फिर देखो ये प्लस क्या और ये माइनस क्या है, तो रिजल्ट किसका आएगा यहाँ पे, माइनस का, और यहाँ पे कितना आएगा, 3 आएगा और प्लस 7। अब ये तीनों नेगेटिव के हैं, इनको सब एक को एक साथ कंबाइन कर लो। -27 और -3 कितना हो गया, -30, और -30 और -9 कितना हो गया, माइनस का 39, और इसमें जब प्लस 7 करोगे तो रिजल्ट कितना आएगा, माइनस का 32 आएगा। तो देखो कोई ऑप्शन आ रहा है क्या, हाँ ये हमारा जो डी ऑप्शन है इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। I hope ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ध्यान से समझना, ये भी ऐसा ही क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा इसको लेंथी बना दिया क्वेश्चन को। क्या है देखो, if P u is equal u power 6 plus 5 u power 4 minus 6 u power 3 plus 2, ये गिवन है, एंड क्यू यू, मतलब दो पॉलिनोमियल्स गिवन है, एक पी यू गिवन है और एक क्यू you given है, दोनों में वेरिएबल सेम है। 6 u power 5 plus 4 u power 4 plus 3 u power 3 plus 1, ये हमारे को पी यू गिवन है, पी क्यू मतलब क्यू you given है, दो पॉलिनोमियल्स गिवन है। हमें क्या फाइंड करना है, p1 minus q minus 1, यानी कि हमें डायरेक्ट किसी पॉलिनोमियल की वैल्यू नहीं पूछी है, इस बार इसका रिजल्ट पूछा है, मतलब इसका क्या आएगा। तो देखो ध्यान से समझो, अगर हमें इतना सा पूछा होता तो हम क्या करते हैं, इस पॉलिनोमियल की ऊपर वाले की हेल्प से p1 पे वैल्यू निकाल, मतलब x is equal 1 के ऊपर या u is equal 1 के ऊपर क्या निकाल लेते, वैल्यू निकाल लेते, तो p1 मिल जाता। सिमिलरली अगर हमें केवल इतना सा पूछा होता q minus 1 वाला, तो हम क्या करते हैं, इस वाले पॉलिनोमियल की हेल्प से q की जगह पे -1 रिप्लेस करके q minus 1 की वैल्यू निकाल लेते। अब हमें क्या करना है, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो क्या हमारे को ये वाला रिजल्ट मिल जाएगा क्या, I hope आप लोग चीज़ समझ पा रहे होंगे। भाई हमें पहले P1 अलग निकाल लेना है, Q minus 1 अलग निकाल लेना है। बस ध्यान ये रखनी है जब P1 निकालोगे तो इस पॉलिनोमियल का यूज करना है और Q minus 1 निकालोगे तो इस पॉलिनोमियल का यूज करना है, और उसके बाद में इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमारे को फाइनल रिजल्ट मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं निकालना। सबसे पहले हम फाइंड करते हैं P1, तो वो किस वाले पॉलिनोमियल के हेल्प से निकलेगा, इस वाले पॉलिनोमियल के हेल्प से। तो जहां जहां u है, वेरिएबल u है, वहां वहां क्या रिप्लेस कर देंगे, 1 रिप्लेस कर देंगे। तो क्या होगा, 1 power 6 plus 5 multiply 1 power 4 minus 6 multiply 1 power 3 plus 2। देखो आगे सोल्व करो, 1 की कुछ मैं यहाँ पे समझा देता हूँ, 1 की पावर कितनी भी हो, जैसे लेट से 1 की पावर m है तो इसका रिजल्ट हमेशा कितना आएगा, 1 आएगा। ऐसे ही आगे और एक टॉपिक आएगा जब -1 की पावर कुछ हो, m हो मान लो, तो इसके दो रिजल्ट्स आ सकते हैं, एक तो 1 आ सकता है और एक -1 आ सकता है। जैसे कि -1 की पावर 2 हो, अब 2 में क्या होगा, माइनस माइनस मल्टीप्लाई होकर प्लस बन जाएगा। ये 4 हो तो फिर क्या होगा, प्लस माइनस माइनस और माइनस माइनस फिर प्लस बन जाएगा। यानी कि जब भी इसकी वैल्यू m की वैल्यू क्या होगी, इवन होगी, यानी कि एक इवन नंबर होगी, तो जब m की वैल्यू तो हमारे को रिजल्ट कितना मिलेगा, -1 की पावर कुछ भी हो, अगर m की वैल्यू इवन है तो हमें रिजल्ट 1 मिलेगा, और अगर m की वैल्यू क्या है, ओड है, तो हमारे को रिजल्ट हमेशा -1 मिलेगा। यहाँ वो यूज होगा, मैं आगे देख अगले वाले इसके अंदर जब हम लोग क्या करेंगे, QU की वैल्यू निकालेंगे उस वक्त। तो देखिए इसको सिंपली सोल्व करते हैं, 1 की पावर कुछ भी हो 1 ही आता है, 1 की पावर 4 भी 1 होगा, उसको 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 5 हो जाएगा। फिर 1 की पावर 3 का मतलब 1, 1 को 6 से मल्टीप्लाई किया 6 आया और प्लस 2, तो देखो 1 प्लस 5 6 हो गया, 6 माइनस 6 0 हो गया, बाकी का क्या बचा, 2 बचा ओनली। तो हम बोल सकते हैं कि जो P1 आया है उसकी वैल्यू कितनी आई है, 2 निकल के आई है। अब ऐसे ही हमारे को Q minus 1 की वैल्यू निकालनी है, तो Q minus 1 की वैल्यू निकालने के लिए हमारे को कौन सा पॉलिनोमियल यूज करना पड़ेगा, ये वाला, क्योंकि QU ये गिवन है। तो देखो 6 मल्टीप्लाई u power मतलब -1 power 5 plus 4 multiply -1 power 4 plus 3 multiply -1 power 3 और लास्ट में कितना है, प्लस 1 चल रहा है। तो अभी अभी मैंने समझा, देखो -1 की पावर m है तो हमारा रिजल्ट दो आएंगे, या तो 1 आएगा या माइनस का 1 आएगा। अब यहाँ पे देखो पावर कितनी है, 5, 5 क्या है, ओड है, तो जब इसको सोल्व करोगे तो कितना मिलेगा, माइनस का 1 मिलेगा, और -1 को जब 6 से मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का 6 आ जाएगा। फिर -1 की पावर 4, 4 एक इवन नंबर होता है तो इसका रिजल्ट 1 मिलेगा, और 1 को जब 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, प्लस का 4 आएगा। ऐसे ही -1 की पावर 3 गिवन है तो 3 क्या है, ओड नंबर है, तो जब भी m की वैल्यू ओड होगी तो रिजल्ट -1 मिलेगा, और इस -1 को इस 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बन जाएगा, माइनस का 3 बन जाएगा, और लास्ट में 1 तो चल ही रहा है। तो देखो यहाँ पे क्या हो गया, -6 और -3, ये हो गया माइनस का 9, और 4 और 1 क्या हो गया, प्लस का 5। जब इसको आगे सोल्व करोगे तो कितना आएगा, -9 प्लस 5 करोगे तो माइनस का 4 आ जाएगा, यानी कि q minus 1 बराबर हमारे को क्या मिल गया, माइनस का 4। लेकिन हमें ये थोड़ी ना निकालना था, हमें तो कुछ और रिजल्ट निकालना है, और हमें क्या निकालना है, कि P1 minus Q minus 1 क्या होगा। अब ध्यान से समझना, P1 कितना निकल के आया था, 2 निकल के आया था, माइनस ये वाला साइन, और Q minus 1 कितना है, माइनस का 4। तो एक चीज हमें हमेशा ध्यान रखनी है, जब भी नेगेटिव नंबर हो तो हमेशा ब्रैकेट में लिखना है। अब ये माइनस माइनस मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि यहाँ बीच में मल्टीप्लाई होता है, तो ये क्या बन गया, प्लस का 4 हो गया, और यहाँ पे जब आगे ऐड करोगे तो कितना हो गया, 6 हो गया। तो देखो कोई ऑप्शन आ रहा है क्या इनमें से, यहाँ पे -6, 2, 6 और -2, तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। I hope आप लोगों को ये चीज़ भी समझ में आ गई होगी। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन और है, इसको भी सोल्व करके देखते हैं। क्या बोला है, find the value of a, a की वैल्यू फाइंड करनी है इफ, यदि एफ ए बराबर कितना है 9, where f x is equal क्या है, x square minus a plus a, x sorry plus x last में। अब इसको कैसे सोल्व करें वो ध्यान से समझने की कोशिश करना। हमें ए की वैल्यू फाइंड करनी है और इस बार उसने बोला है कि अगर इस पॉलिनोमियल की वैल्यू, इस वाले पॉलिनोमियल की हेल्प से ए के ऊपर वैल्यू निकालोगे तो वो कितनी निकल के आएगी, 9 निकल के आएगी। यानी कि हमें क्या गिवन दिया है उसने कि एफ ए बराबर कितना है 9 और एफ एक्स बराबर कितना गिवन है हमारे को, x square minus a plus x. यानी कि अगर हम इस वाले पॉलिनोमियल में x की जगह पे a replace करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, 9 मिलेगा। इसका मीनिंग यही तो है भाई, एफ ए का मतलब क्या है कि इस वाले पॉलिनोमियल में x की जगह पे a replace कर देंगे तो इस पॉलिनोमियल की वैल्यू कितनी मिलेगी, 9। अभी तक हम क्या कर रहे थे, सब केसेस में जितने भी केसेस पढ़े थे उसमें पॉलिनोमियल की वैल्यू फाइंड कर रहे थे। इस बार उसने पॉलिनोमियल की वैल्यू दे दी कि इसके ऊपर इसकी वैल्यू ये होगी, तो बताओ ए की वैल्यू कितनी होगी। तो हमें कुछ नहीं करना है, इस पॉलिनोमियल के अंदर क्या करेंगे, जहां जहां x है वहां वहां a replace कर देंगे और उसका रिजल्ट किसके इक्वल कर देंगे, 9 के, क्योंकि उसने बोला है कि इस पॉलिनोमियल की x is equal a के ऊपर वैल्यू कितनी आएगी, 9 आएगी। तो देखो यहाँ पे पुट करते हैं, तो a square minus a ऐसे कैसे आएगा, प्लस x के जगह पे a आएगा। यानी कि अगर हम एफ ए की वैल्यू निकालेंगे तो वो कितनी आनी चाहिए, 9, ऐसा उसने खुद बोला है। तो देखो आगे सोल्व करते हैं, तो देखो माइनस ए प्लस ए ये तो 0 हो गया, ओनली इधर की तरफ क्या बचा, ए स्क्वायर बचा, उधर की तरफ क्या बचा, 9 बचा। जब भी कभी ऐसा सिचुएशन बने कि एक साइड स्क्वायर हो, एक साइड मतलब कोई सिंगल नंबर आ रहा हो, पॉजिटिव नंबर, तो हमें क्या करना होता है, दोनों तरफ स्क्वायर रूट लेना होता है। तो हम लिखेंगे by taking square roots both side, दोनों तरफ स्क्वायर रूट लेंगे तो ए स्क्वायर का भी स्क्वायर रूट होगा और 9 का भी स्क्वायर रूट होगा। और जब कभी भी दोनों तरफ स्क्वायर रूट लिया जाए तो आप लोग अभी के लिए याद रख लो कि एक तरफ क्या लगाते हैं, प्लस माइनस लगाते हैं। ये सारी चीज़ें मैंने लेक्चर 1 जो मतलब आप लोगों के लिए चैप्टर 1 डाल के सारे लेक्चर्स मैंने आप लोगों के लिए अपलोड कर दिए हैं, उनको जब आप लोग जाके देखोगे आप लोगों को ये मिल जाएगा कि ऐसा क्यों होता है। वहाँ पे मैंने इसका एक्सप्लेनेशन भी दिया था। अभी के लिए आप याद रख सकते हो कि जब भी कभी इस टाइप का सिचुएशन बने तो आप लोगों को दोनों तरफ क्या करना है, ए की वैल्यू निकालनी है, क्योंकि हमारे को स्क्वायर की वैल्यू नहीं चाहिए, हमारे को ए की वैल्यू चाहिए।
तो दोनों तरफ स्क्वायर रूट लेंगे और जब भी स्क्वायर रूट लिया जाएगा एक तरफ प्लस माइनस लगाते हैं और स्क्वायर से रूट रिमूव हो जाएगा तो ओनली ए बचेगा और 9 का स्क्वायर रूट कितना होता है 3 होता है और बाहर प्लस माइनस चल ही रहा है, तो मतलब यहाँ पे एक ही दो वैल्यूज होगी, एक +3 होगी और एक -3 होगी। I hope आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी। एक क्वेश्चन और करते हैं, उसके बाद में नेक्स्ट स्लाइड पर केवल एक क्वेश्चन बचेगा, इसी के साथ फिर हमारा लेक्चर खत्म हो जाएगा। तो देखिए क्या बोला है, p x is equal given है x plus 3, तो हमारे को बताना है p x plus p minus x is equal to इनमें से किसके इक्वल होगा। तो हमें सबसे पहले तो पी एक्स गिवन है, वो ऐसे कैसे लिख लेते हैं x plus 3। अब हमारे को p minus x लिखना है, बताना है कितना होगा। इसका क्या मतलब होगा, जहां जहां x था उसकी जगह हमें क्या रिप्लेस कर देना है, माइनस एक्स रिप्लेस कर देना है। तो यहाँ पे x के यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस एक्स प्लस का 3, ऐसे कैसे आएगा। अब हमें दोनों को क्या करना है, ऐड करना है, p x plus p minus x. तो यहाँ पे क्या होगा, देखो पी एक्स के यहाँ पे x plus 3 आएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्लस माइनस एक्स प्लस 3 हो जाएगा। ठीक है, सिंपली मैंने क्या किया भाई, पी एक्स वैल्यू गिवन थी वो लिखा, फिर x के यहाँ पे माइनस एक्स रिप्लेस करोगे तब p minus x मिल जाएगा, वो हमने निकाल लिया। अब उसने क्या पूछा था, p x plus p minus x की वैल्यू फाइंड करनी थी, तो हमने क्या किया, दोनों को ऐड कर दिया। ऐड करने के लिए हमने इसको ब्रैकेट में लिख लिया। अब देखो प्लस और माइनस, ये पहले तो इसको ऐसे कैसे लिख देता हूँ, x plus 3 को प्लस माइनस माइनस एक्स हो गया और प्लस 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 3 हो गया, x से x minus हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, 3 और 3 कितना बचा, 6 बचा, यानी हम बोलेंगे कि इसका जो आंसर निकल के आएगा वो कितना आएगा, 6। तो देखो कोई ऑप्शन करेक्ट है क्या, यहाँ पे मतलब डी वाला ऑप्शन जो कितना दिया हुआ है, 6 दिया हुआ है, तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया। अब आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन है, यहीं से मैं बना देता हूँ, आप लोग खुद सोल्व करके देखना और कमेंट करके बताना कि आप लोगों का क्या रिजल्ट आता है। अगर आप लोगों को ये वैल्यू फाइंड करवाता कि पी एक्स और minus p x minus 1 find करवाता अगर क्वेश्चन के अंदर, तो आप लोगों का रिजल्ट क्या निकल कर आता, इसका आप लोग कमेंट करके रिप्लाई देना, क्या इन्हीं में से कोई ऑप्शन होता क्या। ठीक है, तो चलिए इसको भी आप वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए। नेक्स्ट स्लाइड पे हम लोग एक क्वेश्चन और देखते हैं, इसी के साथ फिर लेक्चर फिनिश हो जाएगा। तो देखिए हमारा एक लास्ट क्वेश्चन और है, इसको भी हम सोल्व करने की कोशिश करते हैं। क्या बोला है कि if p x is equal x square minus 2 √2x plus 1 एक पॉलिनोमियल गिवन है और हमें क्या फाइंड करना है, p 2 √2 के ऊपर, मतलब x is equal 2 √2 के ऊपर हमारे को क्या करना है, वैल्यू फाइंड करनी है। तो हम लोग क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं वैल्यू फाइंड करना। इन चारों में से कोई ऑप्शन एक करेक्ट होगा वो हमें बताना है। तो देखिए, तो हमें क्या करना है, यहाँ लिखा है मैंने सॉल्यूशन कि p 2 √2 find करना है, तो जहां जहां क्या होगा हमारे को x given होगा वहां वहां हम x पे क्या रिप्लेस कर देंगे, 2 √2 रिप्लेस कर देंगे। तो क्या बनेगा देखो, 2 √2 का स्क्वायर -2 √2 मल्टीप्लाई एक्स यहाँ पे 2 √2 आ जाएगा, प्लस 1 आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए अब वैल्यू फाइंड करते हैं। 2 √2 का स्क्वायर करना, इसका मतलब क्या है, 2 √2 को 2 टाइम्स मल्टीप्लाई करना। अब इनको कैसे सोल्व किया जाता है, ये सारी चीज़ें मैंने लेक्चर मतलब जो चैप्टर नंबर 1 था उसके अंदर आप लोगों को इरेशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई करना, डिवाइड करना, एडिशन करना, सब्ट्रैक्शन करना, वो सारे अच्छे से वो कर मतलब आप लोगों के लिए अपलोड कर रखे हैं। आप लोग प्लेलिस्ट को जाके एक्सेस कर सकते हो, वहाँ से कोई इरेशनल नंबर वाला टॉपिक उठा के आप लोग पढ़ सकते हो। आप लोगों के लिए वहाँ से एक अलग लेक्चर बना रखा है मैंने, उसका नाम है ऑपरेशंस ऑन इरेशनल नंबर। तो इरेशनल नंबर्स के ऊपर कैसे ऑपरेशंस किए जाते हैं, मल्टीप्लाई कैसे किया जाता है, डिवाइड कैसे किया जाता है, एडिशन सब्ट्रैक्शन कैसे किया जाता है, ये आप लोगों को वहाँ पे अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो आप उन लेक्चर्स को जाके देख सकते हो। तो मैं यहाँ पे वैसे भी आप लोगों के लिए एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो यहाँ भी आप लोगों को समझ में आ जाएगा। तो ये सारे चीज़ें आपस में मल्टीप्लाई में ध्यान रखना, इसके बीच में भी क्या है, मल्टीप्लाई है, इसके बीच में भी क्या है, मल्टीप्लाई है। 2 √2 लिखा हुआ है, इसका मतलब है 2 मल्टीप्लाई √2। तो हमें सिंपली मल्टीप्लाई करना है। 2 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे 4 होगा, और √2 को √2 से करेंगे तो 2 हो जाता है, रूट हट जाता है। तो यहाँ क्या हो गया, 4 मल्टीप्लाई 2 हो गया is equal 8 हो गया। मतलब इसको जब आगे सोल्व करेंगे तो कितना निकल के आएगा, 8 निकल के आएगा। अब देखो यहाँ भी क्या ऐसा ही सिनेरियो बन रहा है क्या, तो यहाँ भी क्या आएगा, -8 आएगा, प्लस का 1 हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, 8 माइनस 8 कितना हो गया, 0 हो गया, और 0 प्लस 1 कितना होता है, 1। तो देखो कोई ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन आ रहा है क्या, यानी कि ये वाला ऑप्शन हमारा क्या हो गया, करेक्ट ऑप्शन हो गया। I hope आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब इसी क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करके आप लोगों के लिए लिख रहा हूँ। आप लोगों को इस बार वैल्यू निकालनी है, -2 √2 के ऊपर इसकी वैल्यू हमारे को बतानी है, और आप इसको क्या करना, कॉमेंट करके बताना कि भाई आपका रिजल्ट क्या आता है, ठीक है। आप इसको भी वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए। इसी के साथ आज का लेक्चर हमारा खत्म होता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग टॉपिक कवर करेंगे, उसका नाम है जीरो ऑफ ए पॉलिनोमियल, मतलब किसी भी पॉलिनोमियल के जीरो का क्या मतलब होता है। और इसके साथ ही फिर हम लोग क्या करेंगे, आगे के लेक्चर्स के अंदर बाकी के जो रिमेनिंग टॉपिक्स बच जाएंगे उनको भी एक एक करके कवर करने वाले हैं। आप लोगों को प्रॉब्लम नहीं होगी, यहाँ पे कोई भी दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप लोग बस क्या करो, रेगुलर पढ़ते रहो। यहाँ पे जो भी क्वेश्चन सोल्व करवाए जाते हैं उनको पहले खुद सोल्व करने की कोशिश करो। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता है आप हमें कमेंट करके बता दीजिए कि कोई ये वाला टॉपिक हमें समझ में नहीं आया, इसके लिए मैं कोशिश करूँगा कि आप लोगों के लिए एक अलग से सेपरेट लेक्चर बना के उस वाले कॉन्सेप्ट को डिटेल में अच्छे से एक्सप्लेन कर दूँ। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ SHARE कीजिए, वीडियो को LIKE जरूर कीजिए, COMMENT करके बताइए कि आप लोगों का कोई डाउट है या नहीं है। मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे दो क्वेश्चंस भी छोड़े हैं, ठीक है। उन दोनों क्वेश्चंस को भी क्या करना है आप लोगों को सोल्व करना है। जैसे ये क्वेश्चन ये हो गया, इससे पहले भी मैंने एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए दिया था, उन दोनों का आंसर मेरे को बताइए कि इसका आंसर क्या आएगा। इसके साथ ही अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि आगे आने वाले सभी लेक्चर्स के आप लोगों को नोटिफिकेशन पहले से मिल जाए। तो चलो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए thank you.